गुड इवनिंग एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप अच्छे होंगे। Welcome to study with sumita। आज का हमारा टॉपिक है चित्रकला एवं मूर्ति कला, जो कि सभी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो वीडियो में ज़्यादा देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। सबसे पहला हमारा क्वेश्चन है, तीन संगीतक किसकी प्रसिद्ध पेंटिंग है? Picasso, Angelo, Vinci, Raphael. तो इसका राइट आंसर आएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, पिकासो। ठीक है, नेक्स्ट है विख्यात चित्रकारी द लास्ट जजमेंट किस चित्रकार की है? Vinci, Angelo, Raphael, Van Gogh. तो ऑप्शन नंबर बी एंजेलो। विश्वविख्यात पेंटिंग द लास्ट सपर किसकी कृति है? तो ये है विंची की, ऑप्शन नंबर सी विंची। विश्वविख्यात पेंटिंग मोनालिसा, इसका तो नाम आपने सुना होगा और इसको दूसरे नाम से भी जानते हैं लॉ गियोकोंडा। ठीक है, किसकी कृति है? तो ये है ऑप्शन नंबर सी विंची की। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है विश्वविख्यात चित्रकारी गुएरनिका किसकी कृति है? तो ऑप्शन नंबर ए पिकासो की है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। माइकल एंजेलो और लियोनार्डो दा विंची किस देश के विश्वविख्यात चित्रकार थे? तो ये थे आपके इटली के। ठीक है, option number C is the right answer. Ustad Mansur किसके शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार रहे हैं? ये क्वेश्चन कई एग्जाम में आ चुका है और ये R R E Allahabad junior clerk में भी आ चुका है और भी कई परीक्षाओं में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो उस्ताद मंसूर, आपने नाम भी सुना होगा, किसके शासनकाल के प्रसिद्ध चित्रकार रहे हैं? तो ये रहे हैं जहांगीर के। ठीक है, फिर नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किसके शासनकाल में मुगल चित्रकला जो थी शिखर पर पहुंच गई थी? ये क्वेश्चन भी परीक्षा में पूछा गया है और अन्य परीक्षाओं में भी पूछा जा चुका है। तो ये अकबर, जहांगीर, शाहजहां, औरंगजेब। तो शासनकाल में किसके शासनकाल में पूछा गया है कि चित्रकला जो थी शिखर पर पहुंच गई थी? तो ऑप्शन नंबर बी जहांगीर के काल में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लोक चित्रकला मधुबनी किस राज्य में लोकप्रिय है? ये आपका क्वेश्चन ये भी आ गया है, इंपॉर्टेंट है और कई पेपर्स में आ चुका है। उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार और असम। तो मधुबनी आपने नाम भी सुना होगा, तो मधुबनी जो है आपके कौन से राज्य में लोकप्रिय है? तो यह है ऑप्शन नंबर सी बिहार में। ठीक है, तो option number C right answer है। जैमिनी राय ने कला के किस क्षेत्र में नाम कमाया है?
तो इन्होंने नाम कमाया है चित्रकला के, ठीक है, और ये भी परीक्षा में पूछा गया है। देखिए इस टॉपिक से आप ये देखिए कितना महत्वपूर्ण टॉपिक है कि लगातार परीक्षाओं में जो बेस्ट जो बड़ी-बड़ी परीक्षाएँ हैं ना उनमें ये क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो हमारे तो ये छोटे-मोटे जो हमारा टेट है, सी टेट है, आ, सुपर टेट है, या जो भी हमारी बिहार शिक्षक भर्ती है, तो इन सब परीक्षाओं में भी पूछे ही जाएंगे क्योंकि टॉपिक ही कॉमन है और सभी परीक्षाओं में आता है और आप देख सकते हैं कि इन परीक्षाओं में पूछा भी गया है। तो इस, अ, नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिम बंगाल में फर्शों पर चित्रकारी का कौन सा रूप प्रसिद्ध है? तो इसका आंसर है ऑप्शन नंबर बी अल्पना, ठीक है, ये भी परीक्षा में आ चुका है। देखिए लगातार इस टॉपिक से इतने सारे क्वेश्चंस आए हैं। नेक्स्ट है, किसने पेंटिंग की शुरुआत फिल्म के पोस्टरों से की थी? देखिए कितना बढ़िया क्वेश्चन है। तो ये की थी एम एफ हुसैन ने, ठीक है, एम एफ हुसैन ने, option number C the right answer, और ये भी परीक्षा में पूछा जा चुका है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कौन सा मुगल शासक चित्रकारों का सबसे बड़ा संरक्षक रहा है? तो ये ऊपर मैंने बताया भी है आपको, चित्रकार जिसमें चित्रकला बिल्कुल चरम सीमा पे थी, तो वह कौन, किसके शासनकाल में थी? जहांगीर के, ठीक है, तो इसका भी आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी जहांगीर। बनी ठनी किस चित्र शैली से संबंधित है? ये ऊपर वाला क्वेश्चन भी परीक्षा में आया है, ये भी आया है और अन्य परीक्षाओं में भी आया है, ठीक है। तो, अ, क्वेश्चन नंबर 42, बनी ठनी किस चित्र शैली से संबंधित है? तो ये है आपके किशनगढ़ शैली से, ठीक है, option number B right answer है। नेक्स्ट है, भारत की प्राचीन कला परंपराओं को पुनर्जीवित करने के लिए Indian society of oriental art की स्थापना की थी। ये क्वेश्चन भी आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट है और ये परीक्षा में भी आया है। तो इसका आंसर है अविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। परंपराओं को पुनर्जीवित करने के लिए Indian society of oriental art की स्थापना जो थी अविंद्रनाथ टैगोर ने की थी। नेक्स्ट है आपका चित्रकला की मुगल कला भारतीय लघु चित्रकला की रीढ़ है। ये क्वेश्चन भी आपका मोस्ट इम्पोर्टेंट है, परीक्षा में पूछा गया है, ठीक है। तो निम्नलिखित में से किस कला पर मुगल चित्रकला का प्रभाव जो था नहीं पड़ा था? इनमें से जो इसमें नहीं पूछा है, ठीक है, इसको याद रखिएगा, किस कला का प्रभाव जो है मुगल इस पर नहीं पड़ा था? तो भाई जो कालीघाट, कालीघाट की पे नहीं पड़ा था। नेक्स्ट है, मुगल चित्रकला किसने राज्य कला में अपनी पराकाष्ठा पर पहुंचाया? ये क्वेश्चन भी परीक्षा में आया है। लगातार जो भी मैं आपको क्वेश्चन बता रही हूँ सारे ही परीक्षा में आए हुए क्वेश्चंस हैं, आप देख सकते हैं। ये आपकी एक प्रैक्टिस है जो प्री, प्रीवियस exam में आ चुके हैं और ये टॉपिक भी ऐसा है कि यहाँ से क्वेश्चंस बनते हैं। तो इसका आंसर आएगा option number C Jahangir. Next है, प्रसिद्ध मीनाकारी धेवा कला का संबंध किससे है?
तो धेवा कला का संबंध जो है आपके प्रतापगढ़ से है, ठीक है, किससे है? प्रतापगढ़ से है। नेक्स्ट है, शरण रानी को किस क्षेत्र में ख्याति प्राप्त है? शरण रानी को किस क्षेत्र में ख्याति प्राप्त है? तो ये है भाई चित्रकला में, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मधुबनी लोक कला किस राज्य से संबंधित है? ये भी आपका इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है और ये भी परीक्षा में आया है। तो मधुबनी कहाँ से है? अभी ऊपर भी बात हुई थी इसके बारे में और मैंने बताया था बिहार से है। तो यहाँ पर भी option number C Bihar is the right answer. Next है आपका राजधानी विचारधारा की चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र क्या था? तो परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन ये भी है, तो भाई इसका क्या है? ऑप्शन नंबर सी बूंदी, ठीक है। राजस्थानी विचारधारा की चित्रकला का आरंभिक मुख्य केंद्र क्या था? बूंदी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की प्रसिद्ध ब्लू पॉटरी की दस्तकारी का उद्भव कहाँ से हुआ था? तो ये हुआ था आपका पॉर्शिया से, ठीक है, और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट है, पिछवाई कलाकृतियों में बने चित्र उद्घृत किए गए हैं महाभारत में, रामायण में, भगवान कृष्ण के जीवन में और राजपूत राजाओं के जीवन में। तो ये भी क्वेश्चन परीक्षा में आया हुआ है और इम्पोर्टेंट है। तो ऑप्शन नंबर सी भगवान कृष्ण के जीवन से पिछवाई कलाकृतियों से बने चित्र उद्घृत किए गए हैं। कहाँ से किए गए हैं? भगवान श्री कृष्ण के जीवन से किए गए हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। कवि चित्रकार मोलाराम चित्रकला की किस शैली के लिए प्रसिद्ध हैं? तो परीक्षा में पूछा गया क्वेश्चन है, तो किसके लिए हैं? ये है ऑप्शन नंबर बी गढ़वाल के लिए, ठीक है। मोनालिसा क्या है? क्वेश्चन ये भी अच्छा है और परीक्षा में भी पूछा गया है कि मोनालिसा क्या है। एक चित्र है, गायिका है, फ्रांसीसी गुप्तचर है या उपन्यास है। तो मोनालिसा जो है वह एक चित्र है, ठीक है। नाम से तो लगता है अभी किसी का नाम है जो पुरानी फिल्मों में आता था मोनालिसा, वो वाली मोनालिसा नहीं है ये, ये एक चित्र है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चित्र मोनालिसा किसने चित्रित किया है? माइकल एंजेलो ने, जोशुआ रेनॉल्ड्स ने, रेम्बा ने, लियोनार्डो दा विंची ने। और ये भी परीक्षा में आया हुआ प्रश्न है। तो भाई इसका आंसर है option number D Leonardo da Vinci, ठीक है। मोनालिसा किसने चित्रित किया है? तो लियोनार्डो दा विंची ने किया है, ठीक है। भीमबेटका किसके लिए प्रसिद्ध है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो गुफाओं के शैल चित्र के लिए, खनिज के लिए, बौद्ध प्रतिमाओं के लिए, सोन नदी का उद्गम स्थल के लिए, और किससे क्वेश्चन में पूछा गया प्रश्न भी है ये। तो इसका राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर ए, गुफाओं के शैल चित्र के लिए प्रसिद्ध है भाई भीमबेटका। नेक्स्ट है आपका गंधार शैली की मूर्ति कला में बौद्ध का सारनाथ में हुए प्रथम धर्मोपदेश से संबंध प्रवचन मुद्रा का नाम क्या है?
तो भाई इसका आंसर है ऑप्शन नंबर सी धर्म चक्र। ठीक है, क्या है? ऑप्शन नंबर सी धर्म चक्र, ये भी इम्पोर्टेंट है आपका। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित है? ठीक है, तो भाई यहाँ पे सही पूछा गया है, तो कौन सा सही सुमेलित है? तो हड़प्पा सभ्यता चित्रित धूसर मृदमांड, ये आपका गलत है। मुगल अजंता चित्रकारी भी गलत है। मराठा पहाड़ी शैली भी गलत है। कुषाण एवं गंधार शैली इज़ द राइट है। तो इसका आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी गंधार कला शैली। और कई परीक्षाओं में पूछा गया है, तो मोस्ट इम्पोर्टेंट है ये क्वेश्चन। ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। भारत में किस शिलाश्रय से संबंधित चित्र प्राप्त हुए हैं? तो किससे प्राप्त हुए हैं? घघरिया, भीमबेटका, लेहाया, आदमगढ़। तो ये हुए हैं आपके भीमबेटका से। ठीक है, अजंता किस लिए प्रसिद्ध है? ये क्वेश्चन भी कई क्वेश्चंस में आया है। तो अजंता बताइए किस लिए प्रसिद्ध है? कलात्मक चित्रकारी के लिए, गुफा के लिए, नक्काशी मेहराब के लिए, है ना। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन, सारी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लेकर आई हूँ। इसका आंसर है आपका ऑप्शन नंबर एक, कलात्मक चित्रकारी के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित गुफा चित्रों में से सबसे पुराने चित्र कौन से हैं? ये तो भाई सबको पता ही होगा, हंड्रेड परसेंट पता होगा सबको। तो सबसे ज़्यादा गुफा चित्रों में सबसे पुरानी चित्र जो हैं वह एलोरा की गुफाएं हैं। ठीक है, एलोरा की चित्र हैं। मूर्ति कला की गंधार स्कूल शैली निम्न शैलियों में से किसका सम्मिश्रण है? तो भाई किसका सम्मिश्रण है? तो ये है भारतीय एवं ग्रीक शैलियों का। ठीक है, और इतनी सारी परीक्षाओं में पूछा गया है। नेक्स्ट है, अजंता गुफाओं में मूर्तियां दर्शाती हैं, क्या दर्शाती हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरआरबी और एएसएम यानी कितने पेपरों में पूछा गया है और अभी भी पूछा ही जाता है। विभिन्न मुद्राओं में भगवान शिव को दर्शाती हैं, सही है। भगवान बुद्ध और उनके जीवन व्रत को दर्शाती हैं, हाँ वही दर्शाती हैं। महावीर स्वामी को भी दर्शाती हैं। तो उपयुक्त में से सभी हैं, हाँ बिल्कुल सही हैं। तो राइट आंसर क्या आएगा? ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो भी ये भी इम्पोर्टेंट है, अजंता चित्रकारी किस काल से संबंधित है? तो ये है आपके गुप्त काल से। कहाँ से है? गुप्त काल से संबंधित है। अजंता चित्रकारी का विषय वस्तु निम्न में से किससे संबंधित है? परीक्षा में पूछा गया इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये है आपके बौद्ध धर्म से। ठीक है, अजंता की चित्रकारी में क्या निरूपित किया गया है? रामायण, महाभारत, जातक, पंचतंत्र, क्या किया गया है?
तो भाई जातक किया गया है। अजंता की चित्रकारी में क्या निरूपित किया गया है? तो जातक को निरूपित किया गया है, ठीक है। कौन सी सभ्यताओं ने गंधार कला शैली की रचना में सहायता प्रदान की है? तो ये की है भारतीय एवं यूनानियों ने, ठीक है। आज के लिए इतना ही है। अगर क्वेश्चन अच्छे लगे हो तो लाइक करिएगा, कमेंट में बताइएगा कि आप लोगों को इनमें से कितने क्वेश्चन याद थे। और चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आपको जो भी मैंने वीडियो आज डाली है, कल डाली है, जो भी मैंने अभी तक वीडियो डाली है, उनकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल को जो है ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम पे जाके study with sumita आप सर्च करिएगा, आपको मेरा चैनल मिल जाएगा। वरना लिंक मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ से भी जाकर मुझे ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अदरवाइज़ अगर आप UPTET की, CTET की या फिर UGC NET education की तैयारी कर रहे हैं तो उसकी वीडियो भी मेरी playlist में है, आप वहाँ पर भी जाके उसको चेक कर सकते हैं। तो प्लीज़ सपोर्ट करिएगा मुझे भी आगे बढ़ने में। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।